My dear friends and future doctors, एक बार बहुत बहुत स्वागत है। और जो भी बच्चे 2024 नीट की तैयारी कर रहे हैं, मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि पांच बड़े बड़े चेंज 2024 नीट में होने जा रहे हैं। अभी से आपको मेंटली मेकअप कर लेना है कि भैया इन चीज़ों के लिए हमें तैयार रहना है। तो वो पांच बड़े बड़े चेंज क्या होंगे ये मैं आपको समझा दूं, जिसमें सबसे पहले अगर हम लोग बात करने वाले हैं तो एक एक पॉइंट पर बात करेंगे कि चूंकि अभी तक क्या होता था कि एनटीए एग्जाम नीट का कंडक्ट कराती थी, लेकिन 2024 से एनटीए एग्जाम नहीं कंडक्ट कराएगी, इस तरह की सूचना है। क्योंकि एनटीए के ऊपर बहुत बड़ा बर्डन होता है, जेईई मेंस का भी एग्जाम है, सीयूईटी का भी एग्जाम है, और इस वजह से जो है मेडिकल का एग्जाम चूंकि 20 लाख से ज़्यादा बच्चे अपीयर होते हैं, तो उसे कंडक्ट कराने के लिए एक फ्री बॉडी ऑर्गेनाइज किया जा रहा है जिसका नाम है NBEMS, National Board of Examination and Medical Science. ये जो है वो एग्जैक्टली कंडक्ट कराएगी, चाहे वो यूजी का भी एग्जामिनेशन हो या पीजी का एग्जामिनेशन हो, तो इसे सौंपा जाएगा ताकि एक फ्री बॉडी हो। इतना बड़े नंबर में, इतने लार्ज नंबर में नंबर ऑफ स्टूडेंट अपीयर होते हैं, तो ऐसे स्थिति में बहुत सारे टेक्निकल एरर जो होते हैं एनटीए की तरफ से वो ना हो, इस वजह से इनको एक इंडिपेंडेंट बॉडी बनाने की सूचना है। दूसरी बात है कि वन नेशन वन काउंसलिंग का प्रोसेस, हालांकि ये प्रोसेस हो सकता है 2023 की काउंसलिंग में स्टार्ट हो जाए, अगर इस साल नहीं होता है तो अगले साल इसके होने की 100% संभावना है। क्योंकि इस साल क्या है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने सभी स्टेट को नोटिस भेजा है कि आप अपने अपने स्टेट का जो भी क्राइटेरिया है आपके यहाँ रिजर्वेशन का, वो सारे क्राइटेरिया का डिटेल मांगा गया है। अब उस पर एक अमल किया जाएगा और उसके बाद जो है वो एक ही काउंसलिंग की प्रक्रिया कराई जाएगी पूरे कंट्री में। अभी तक क्या होता था कि 15% ऑल इंडिया कोटा की काउंसलिंग होती थी और 85% स्टेट कोटे की काउंसलिंग होती थी। बच्चे को ऑल इंडिया में भी काउंसलिंग का चार्ज देना पड़ता है, बच्चे को स्टेट काउंसलिंग में भी चार्ज देना पड़ता है। इसके अलावा बच्चे को जो है वो डीम्ड यूनिवर्सिटी के लिए भी चार्ज देना पड़ता है, बच्चे को प्राइवेट कॉलेज के लिए भी देना पड़ता है। तो अब ये सारे चीजों को खत्म करके एक ही जगह पैसा भरना पड़ेगा, वन नेशन वन काउंसलिंग का प्रोसेस होगा और सारी <coughs> सारी काउंसलिंग की प्रक्रिया जो है वो एग्जैक्टली एमसीसी कराएगी, ताकि लोगों को परेशानी ना हो और लोग आसानी से जो है इजी वे में काउंसलिंग कर सकें। दूसरा एक तरीका क्या है कि अभी तक क्या होता था, जैसे पांच राउंड चार राउंड की काउंसलिंग कम से कम ऑल इंडिया की होती थी, ऐसे ही चार राउंड स्टेट का भी होना है, तो उस कंडीशन में आठ राउंड की काउंसलिंग होते होते लगभग चार महीने का ड्यूरेशन लगता था। और जो बच्चे अगले साल ड्रॉप करना चाहते थे, जो मतलब बॉर्डर लाइन के बच्चे जिनको लास्ट में जाके कॉलेज नहीं मिलता था, उन बच्चों के लिए सरदर्दी बनता था, क्योंकि अगला भी एग्जामिनेशन सिर्फ दो से चार महीने के गैप में आ जाता था, उनकी प्रिपरेशन पूरी नहीं हो पाती थी। तो इस तरह से इन सारी चीजों से बचने के लिए ये काउंसलिंग की प्रक्रिया लाई जा रही है, ताकि एक ही साथ जो है वो आसानी से बच्चा एक महीने के अंदर काउंसलिंग कर ले और जिसको भैया नहीं कॉलेज मिल रहा है वो अगले साल के लिए अपना डिसीजन तुरंत ले ले, उसका समय भी बचे, पैसा भी बचे और मेंटल टेंशन से भी बच्चा बच सके। तो एक अच्छा स्टेप गवर्नमेंट का कहा जा सकता है।
इसके अलावा देखो न्यू एनसीईआरटी, चूंकि इस बार एनसीईआरटी में एक बड़ा बदलाव देखने को मिला है, बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिला है, बहुत सारे चैप्टर हट गए हैं एनसीईआरटी से। अब ऐसी स्थिति में क्या होगा, चूंकि भैया एनटीए जो भी एग्जामिनेशन कंडक्ट करती थी या आपके पास एनबीईएमएस जो भी एग्जामिनेशन कंडक्ट करेगी वो एनसीईआरटी बेस्ड ही होगा। अब एनसीईआरटी बेस्ड होगा तो ऐसा नहीं कि जो चैप्टर हटा दिए गए हैं बोर्ड में उसे भैया नीट में भी हटाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला है। ये जरूर होगा कि जो बच्चे अभी जो एनसीईआरटी में चैप्टर रखे गए हैं उन चैप्टर का वेटेज अच्छा कर दिया जाएगा और जो चैप्टर रिमूव किए गए हैं उनका वेटेज थोड़ा कम कर दिया जाएगा, वहां से नंबर ऑफ क्वेश्चन थोड़े कम होंगे। मतलब ये भी आपके पास एक बड़ा चेंजेस देखने को मिलने वाला है। इसके बाद हम लोग देखें नंबर फोर पे, तो नंबर फोर पे एक लाख पंद्रह हजार से ज्यादा MBBS की सीट अगले साल होने जा रही है। गवर्नमेंट का मिशन है 2025 तक, 2025 तक जो है वो गवर्नमेंट का मिशन है कि मैक्सिमम से मैक्सिमम स्टेट के कॉलेजेस में अपने स्टेट में हर डिस्ट्रिक्ट में कॉलेज लाया जाए। जैसे राजस्थान सरकार का मिशन चल रहा है, आपका यूपी सरकार का मिशन चल रहा है, महाराष्ट्र सरकार का मिशन चल रहा है, तो ये बड़े-बड़े स्टेट हैं। अगर सारे स्टेट में इतने सारे कॉलेज खुलने की तैयारी चल रही है तो आप विश्वास कीजिए कि 2024 में आपके पास कम से कम 10,000 सीट इंक्रीज होगा और ऐसे में लगभग 1,15,000 से ज्यादा MBBS की सीट होगी। और मेरे बच्चे ऐसे कंडीशन में ह-, हर स्टेट का कटऑफ जो है वो नीचे गिर जाएगा, मतलब बच्चे को आसानी से MBBS करने का थोड़ा मौका मिल पाएगा। इसके बाद लास्ट चेंजेस की बात करें तो एक बहुत परेशानी होती है जब काउंसलिंग की प्रक्रिया शुरू होती है कि सर MBBS के बाद रूरल बॉन्ड भी होता है, सर MBBS के बाद सर्विस बॉन्ड होता है, सर MBBS के बीच में अगर छोड़ना है तो डिसकंटिन्यूअस बॉन्ड है। तो ऐसे कंडीशन में बच्चे बहुत परेशान होते हैं। तो MBBS के कोर्स के दौरान ये जो बॉन्ड सिस्टम है, इस बॉन्ड सिस्टम को पूरे देश में खत्म करने की बात चल रही है। हालांकि ये पहल उत्तराखंड सरकार से शुरू हुई थी और उत्तराखंड सरकार ने इसी सेशन में इसको लागू किया है और अगले सेशन में हर एक स्टेट में इसको हटाने की बात है, सेंट्रल गवर्नमेंट को भेजा गया है। तो मेरे भाई किसी भी तरह का कोई बॉन्ड सिस्टम नहीं रहेगा आप MBBS में, और सीधा पीजी में ये बॉन्ड सिस्टम लागू होगा। यूजी में अब ये सिस्टम लागू नहीं होगा, पीजी में जरूर बॉन्ड सिस्टम रहेगा दो साल का। अगर आप पीजी में उसको फॉलो नहीं करेंगे तो आपको एक बड़ी रकम चुकानी पड़ सकती है, दो से ढाई करोड़ का, जैसे उत्तराखंड सरकार में दो करोड़ का फाइन लगाया गया है। तो ये एक सिस्टम दिया गया है कि भैया अगर MBBS के बाद बच्चा पीजी करता है तो एटलीस्ट उसके पास उस टाइम मेंटल प्रेशर ना हो, आराम से पीजी की तैयारी रिलैक्स माइंड से कर सके। इसलिए MBBS कोर्स में जितने भी इस तरह के बॉन्ड सिस्टम है उन सबको रिमूव किया जा रहा है। तो एक बहुत अच्छा बढ़िया स्टेप गवर्नमेंट का है और होप सो आपको भी आनंद लगा होगा। ये सारी जानकारी मैं आपके लिए लेकर आया था, पांच बिग चेंजेज आपको मैंने बताया, और भी जो नए चेंजेज होंगे उन सबका डिटेल मैं आपको यहाँ पे आंकड़ा बताऊंगा। आप लोग मेरे साथ बने रहिएगा, ठीक है। और मेरे चैनल को जो फर्स्ट टाइम देख रहे होगे जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आपको सारी चीजें मैं आपको अपडेट करता रहूंगा।
मेरे दोस्त, अगर आप 2024 के लिए तैयार हो रहे हैं तो आपको पूरी केमिस्ट्री मैं यूट्यूब पे फ्री पढ़ा के दूंगा और वो भी एकदम एनसीईआरटी बेस्ड होगा, क्योंकि selection without NCERT no possibility है। तो आपको मैं एनसीईआरटी का पूरा मास्टर बना दूंगा और वो कंटेंट डिलीवर करने जा रहा हूं मैं, जो कंटेंट मैं क्लासरूम में डिलीवर करता हूं। तो आपको पूरी केमिस्ट्री पढ़ने का Chandrahas Sir से बढ़िया मौका मिलेगा। जुड़िएगा मेरे साथ लाइव सेशन में डेली और केमिस्ट्री का आनंद भी लीजिएगा। Thank you मेरे साथ बने रहने।